नमस्कार, आप देख रहे हैं संवाद365। मैं हूं दिग्विजय सिंह चौहान। उत्तराखंड में लगातार कई सारी भर्तियों में गड़बड़ी और घोटाले की बातें पहले भी सामने आती रही थी और अभी भी सामने आ ही रही हैं। UKSSSC paper leak कांड में हुई तफ्तीश की शुरुआत अब लगातार अपने अंजाम की ओर बढ़ रही है। इस मामले में लगातार गिरफ्तारियां हो रही हैं, लेकिन UKSSSC स्नातक स्तर की जो परीक्षाएं हुई थी उसके अलावा भी कई और भर्तियां ऐसी हैं जिनमें धांधली की खबर अब धीरे-धीरे सामने आ रही है। उन पर भी सवाल उठ रहे हैं, उन पर भी जांच की डिमांड्स की जा रही है। यहां तक कि जो छात्र हैं उनका यह तक कहना है कि इस पूरे मामले में सीबीआई जांच होनी चाहिए। UKSSSC paper leak कांड स्नातक स्तर की परीक्षाओं में गड़बड़ी के मामले को लेकर अभी तक stf 25 गिरफ्तारियां कर चुकी है। इस मामले में एक और गिरफ्तारी हुई है और इस बार उस प्रिंटिंग प्रेस के मालिक की गिरफ्तारी हुई है जहां से यह पेपर छापा गया था और जहां से यह पेपर पहली बार लीक किया गया था। एक लंबी पूछताछ के बाद अब stf की टीम ने लखनऊ की rims printing press के मालिक राजेश चौहान की गिरफ्तारी भी कर ली है। आरोप है कि इसी प्रिंटिंग प्रेस से पहली बार इस पेपर को लीक किया गया था और यहां से इसके मालिक राजेश चौहान ने, जो केंद्रपाल और अन्य उसके साथी थे, उनकी मदद से इस पेपर को यहां से बेचा था। यानी कि अब इस गिरफ्तारी को मिलाकर के कुल 25 गिरफ्तारियां UKSSSC paper leak कांड मामले में हो चुकी है। चाहे वो hakam singh rawat हो, चाहे वो राजेश चौहान हो, चाहे वो केंद्रपाल हो, सभी से पूछताछ की जा रही है और आगे सुराग जुटाए जा रहे हैं। आगे कौन-कौन से बड़े नाम सामने आएंगे, इस पर सभी की नजरें हैं, क्योंकि लगातार एक दो दिन के बाद एक और नई गिरफ्तारी हो जाती है, कुछ और चौंकाने वाले तथ्य सामने आ जाते हैं। ऐसे में अब सबसे बड़ा सवाल यह उठता है कि आखिर इस UKSSSC paper leak कांड के और उत्तराखंड की भर्तियों में हो रही गड़बड़ी के तार कहां-कहां और किस-किस से जुड़े हुए हैं। सिर्फ UKSSSC paper leak कांड ही नहीं, 2015 में हुई पुलिस भर्ती भी अब शक के दायरे में है। इस मामले में भी मुख्यमंत्री ने कहा है कि निष्पक्ष रूप से विजिलेंस से इस मामले की जांच करवाई जाएगी। 2015 में सब इंस्पेक्टर्स की भर्ती हुई थी और इस पर भी अब शक जताया जा रहा है कि इस मामले में भी गड़बड़ी हुई है। इतना ही नहीं, एक और मामला भी सामने आया है। यह है सचिवालय रक्षक भर्ती घोटाला। सचिवालय रक्षक भर्ती घोटाले मामले में भी एक मामला दर्ज करवाया गया था और इसी के आधार पर इस मामले में भी पुलिस ने एक पहली गिरफ्तारी की है। इस बार ये गिरफ्तारी बाराबंकी से की गई है। सचिवालय रक्षक भर्ती पेपर लीक मामले में ये जो गिरफ्तारी हुई है बाराबंकी से, और आरोपी का नाम प्रदीप पाल है जो कि बाराबंकी का रहने वाला है। ये आरोपी भी उसी प्रिंटिंग प्रेस में काम करता था जहां से पेपर छपा था। इसके ऊपर आरोप है कि उसी प्रिंटिंग प्रेस से पेन ड्राइव के माध्यम से इसने पेपर चुराया और अन्य जो अभ्यर्थी हैं उनको लाखों के दाम में यह पेपर बेचा गया। इसकी भी गिरफ्तारी अब हो चुकी है। stf ने सचिवालय रक्षक भर्ती मामले में यह अपील भी की है कि जिन जिन अभ्यर्थियों ने अनुचित माध्यमों से इस पेपर को क्रैक किया, सिलेक्ट हुए, उनकी पहचान की जा चुकी है, इसलिए वो अभ्यर्थी स्वयं आकर के ही अब अपने बयान दर्ज करवाएं। इस पर विधि सम्मत कार्रवाई उसके बाद की जाएगी। यानी कि अपील में साफ तौर पर कहा गया है कि सिलेक्शन हो चुका है कि किस किस ने अवैध तरीके से भर्तियां पाई हैं, वो लोग स्वयं ही सामने आए और यह अपील stf ने की है। 2015 की एसआई भर्ती हो, UKSSSC स्नातक स्तर की भर्तियां हो या फिर सचिवालय रक्षक भर्ती हो, इसके अलावा भी कई सारी ऐसी भर्तियां हैं जिन पर सवाल लगातार उठते आए हैं। इसी बीच कांग्रेस ने एक और भर्ती को लेकर के सवाल उठाया है और इस बार सवाल उठा है विधानसभा में बैकलॉग के आधार पर हुई भर्तियों को लेकर। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष करण माहरा का यह कहना है कि विधानसभा में बैकलॉग के आधार पर करीब तिहत्तर भर्तियां की गई थी। उन्होंने आरोप लगाया है कि ये तिहत्तर भर्तियां अवैध तरीके से हुई हैं। हजारों लोगों ने इसके लिए आवेदन किए थे लेकिन उनकी परीक्षा तक नहीं हुई, बल्कि बैकलॉग के आधार पर तिहत्तर लोगों की भर्तियां विधानसभा में कर दी गई और इन तिहत्तर लोगों में वो लोग सबसे ज्यादा हैं जिनकी या तो किसी मंत्री से पहचान है या फिर उसके रिश्तेदार हैं या फिर उनके पीआरओ हैं। विधानसभा में हुई इस भर्ती मामले को लेकर भी सोशल मीडिया पर खबरें बड़ी जोरों से चल रही हैं। कांग्रेस समेत तमाम विपक्षी दलों का यह कहना है कि विधानसभा में जितनी भी भर्तियां हुई हैं उनकी भी अब जांच करवाई जाए। ये भर्तियां उस समय की हैं जब विधानसभा के अध्यक्ष प्रेमचंद्र अग्रवाल थे। इस पर विपक्ष का कहना यह है कि इस मामले की भी निष्पक्ष तरीके से जांच हो और पता लगे कि किस-किस की भर्ती किस-किस के आधार पर हुई है। उत्तराखंड में भर्तियों का जिन्न धीरे-धीरे सामने आ रहा है। ये घोटाले कितने बड़े हैं, कितने बड़े स्तर पर भर्तियों को अवैध तरीके से किया गया, कितने बड़े स्तर पर पेपर लीक हुआ और कौन-कौन से बड़े-बड़े नाम इसमें शामिल हैं, इन सब का सामने आना बेहद जरूरी है। आपका इस बात को लेकर क्या कुछ कहना है, आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। खबरों को देखने के लिए आप संवाद365 को सब्सक्राइब कर दीजिए। नमस्कार।